हेलो एवरीवन बच्चों, आइए आज हम लोग यूनिट चार से चैप्टर तीन, वस्त्रों की देखभाल और संरक्षण, इसके बारे में जानते हैं। तो आज हम लोग वस्त्रों की देखभाल के सामान्य नियम, आइए इसकी चर्चा करते हैं। यदि कपड़ों की उचित प्रकार से देखभाल न की जाए तो वस्त्रों को खरीदने समय उनका टिकाऊपन, मूल्य की मूल्य, किस्म आदि देखने का कोई लाभ नहीं रह जाता। वस्त्र हमारे जीवन को प्राकृतिक प्रकोपों से रख, वस्त्र हमारे जीवन को प्राकृतिक प्रकोपों से रक्षा ही नहीं करते, बल्कि हमारे व्यक्तित्व को भी ये आकर्षक बनाते हैं। सिर्फ़ ये प्राकृतिक रूप से रक्षा नहीं करते हैं, बल्कि हमारे व्यक्तित्व को भी उभारने में अपना, अपनी भूमिका निभाते हैं। हमारे व्यक्तित्व को ये आकर्षक बनाते हैं। वस्त्रों की उचित देखभाल न करने पर हम विभिन्न रोगों के शिकार हो जाते हैं और कीमती से कीमती वस्त्र भी हमारे नष्ट हो जाते, हो सकते हैं। वस्त्र चाहे सस्ता हो अथवा महँगा, उसका उचित देखभाल करना बहुत आवश्यक है। कोई भी कपड़ा, कपड़े से हमारे व्यक्तित्व में निखार आता है, ये बहुत बड़ी बात है। और अगर हम उसकी अच्छे से देख रेख करेंगे तो ये वस्त्र बहुत ज़्यादा टिकाऊपन भी, टिकाऊ भी होगा और वो बहुत जल्दी अपने चमक को नहीं खोए, नहीं खोएगा। वस्त्रों की देखभाल पर ही वस्त्र का जीवन निर्भर करता है। ज़्यादा टिकाऊ भी हो जाएगा अगर अच्छे से उसकी देखभाल हम करते हैं तो। कुछ वस्त्र ऐसे होते हैं जिन्हें अधिक देखभाल की आवश्यकता होती है, नहीं तो जैसे सूती वस्त्र तथा लीनन वस्त्र, वहीं रेशमी तथा ऊनी वस्त्रों को धोने से अत्यंत सावधानी की आवश्यकता होती है। धुले वस्त्रों को सूर्य की गर्मी या घास पर सुखाकर तह लगाकर रखा जाता है। इस संपूर्ण विधि को लॉन्ड्री कहा जाता है। फिर वस्त्रों की देखभाल के सामान्य नियम है। वस्त्र चाहे किसी भी कपड़े से निर्मित हो, उसकी उचित देखभाल के कुछ नियम हैं। किसी भी रेशे या किसी भी कपड़े से बने हो तो वो उसके देख रेख, उसकी अच्छी देख रेख के कुछ नियम बनाए गए हैं। जैसे इसमें पहला पॉइंट है, वस्त्रों को झाड़ना तथा हवा लगाना। पहनने के पश्चात वस्त्रों में वातावरण की धूल भर जाती है और वे गंदे लगने लगते हैं। कुछ कपड़े जैसे ओढ़ने तथा बिछाने वाली चादरें, विशेष प्रयोजन पर पहनने वाले वस्त्र, ऊनी तथा रेशमी वस्त्र एक बार पहनने के बाद धोए नहीं जाते, क्योंकि बार बार धोने से इन वस्त्रों की चमक नष्ट हो जाती है।
अतः इन्हें झाड़ कर हवा में डालकर या धूप दिखाकर रखना आवश्यक हो जाता है। हवा लगने से इन पर लगा पसीना सूख जाता है। कपड़ों को ब्रश से झाड़ देना चाहिए। अगर हल्का सा डस्ट है तो उसे झाड़ देने से साफ हो जाता है। ब्रश कोमल तंतुओं से बने होने चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत हार्ड ब्रश है और मारने से कपड़े मसक जाएं, ऐसा नहीं करना है। उसके लिए भी ब्रश का चुनाव सॉफ्ट वाला करना है। पसीने में भीगे वस्त्रों को पहले उल्टा करके उनका पसीना सुखाना चाहिए, फिर उन्हें रखना चाहिए, जिससे दोबारा उपयोग करने पर उनमें धूल, पसीना तथा बदबू न हो। पसीने युक्त वस्त्र को कहीं से आने के बाद क्या होता है, कुछ भाग वस्त्रों के ऐसे होते हैं होते हैं जो गीले हो जाते हैं, तो उसको हवा दिखा दीजिए या धूप में रख दीजिए ताकि उसके पसीने सूख जाएं, कपड़े से बदबू हट जाए और फिर उसे अलग जगह, अच्छे जगह पे रख दें। कपड़े को बिना झाड़े तथा हवा लगाए रखने से उसमें बदबू आने लगती है तथा वह पसीने वाले स्थान से स्थान जो है वो कमज़ोर होकर बहुत जल्दी फट जाते हैं। और क्या होता है, कभी-कभी बरसात के दिनों में देखेंगे उसमें फफूंदी भी लग जाते हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखने से ऐसा नहीं होगा। दूसरा है फटे वस्त्रों की मरम्मत करना। वस्त्र केवल पुराने होकर ही नहीं फटते, बल्कि असावधानी और दुर्घटनावश भी ये फट जाते हैं। जैसे बढ़ में, जैसे बस में चढ़ते उतरते वक्त कील में फंस जाना, धागे खींच जाना। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत जल्दी में हम रहते हैं, ध्यान नहीं देते हैं और कहीं पे अटक गया या कहीं बैठ रहे हैं कुर्सी में कील लगा हुआ है तो उससे भी फटने की संभावना है। खेलते समय या धोते समय और अधिक ये फटते हैं। कभी-कभी वस्त्रों के बटन टूट जाते हैं या सिलाई भी उघड़ जाती है। कपड़ों को धोने से पूर्व उघड़े हुए वस्त्रों को दोबारा सीना, फटे वस्त्रों की रफ्फू करके या उसमें जो भी जगह वाला पैबंद बोलते हैं, पैबंद लगा देने से, लगाकर मरम्मत कर देने से वो उसमें वस्त्रों में मजबूती आ जाती है। बने हुए वस्त्र जैसे कार्डिगन, स्वेटर, मोजे, दस्ताने आदि का यदि एक फंदा भी खुल जाए और उसकी तत्काल मरम्मत न की जाए तो क्या होता है, पूरा वस्त्र जो है वो धीरे धीरे से खुलने लगता है, उघड़ने लगता है। अतः बुने वस्त्रों का यदि फंदा निकल जाए तो तत्काल उसे लगा देना चाहिए, तुरंत उसकी मरम्मत करनी चाहिए। उघड़ी हुई पाइपिंग, लेस या टूटे बटन का समय समय पर निरीक्षण करते रहना चाहिए। फिर है वस्त्रों पर लगे दाग धब्बे छुड़ाना। थोड़ी सी असावधानी से वस्त्रों पर दाग धब्बे लग जाते हैं। भोजन करते समय सब्जी गिर जाना, खेलते समय घास या घास का धब्बा लग जाना, लिखते समय इंक का धब्बा लग जाना, असावधानी से कपड़े पर जंग का धब्बा भी लग जाता है।
धब्बा चाहे जैसा भी हो, वस्त्र की शोभा को नष्ट कर देता है। अगर किसी भी तरह का बहुत सुंदर वस्त्र पहना गया हो और किसी असावधानी की वजह से वस्त्र में अगर किसी तरह का धब्बा लग जाता है तो वो पूरे वस्त्र को खराब कर देता है। तो ध्यान देना है इस इस बात का। अतः वस्त्रों को धोने से पहले उन पर लगा धब्बा छुड़ाना है अच्छे से। धब्बे छुड़ाने की बहुत सारी विधियाँ हैं, कौन से धब्बे किस तरीके से छूटेंगे, इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे आगे। वस्त्रों को, नेक्स्ट पॉइंट है, वस्त्रों को उनके प्रयोग के अनुसार संग्रह करना। वस्त्रों को उनके प्रयोग के अनुसार संग्रह करना आवश्यक है। एक ऋतु की समाप्ति पर उस ऋतु से संबंधित कपड़ों को सदैव धोकर इस्त्री करके अच्छे से संग्रह करना चाहिए। गर्मियों में सूती कपड़े, gown, maxi, nightie, top, linen के कपड़े पहने जाते हैं, जिनकी सर्दी प्रारंभ होते ही आवश्यकता खत्म हो जाती है, फिर उसे लोग अच्छे से धोकर संग्रहित कर देते हैं, धोकर सुखाकर, और जो भी उसके लिए कुछ गोलियाँ डाल दी जाती है फिनाइल की, ताकि कपड़े रखे रखे कपड़ों में किसी तरह की बदबू ना आए। जबकि शीत ऋतु की समाप्ति पर स्वेटर, कार्डिगन, मोजे, दस्ताने, जर्सी, कोट, गर्म कपड़ों को संग्रह करके रखा जाता है। दोबारा सर्दियाँ आने पर इन्हें पहना जाता है। संग्रह करने से पूर्व इन वस्त्रों को छांट कर अलग अलग कर लेना चाहिए। अत्यधिक छोटे वस्त्रों को किसी वैसे थैले या प्लास्टिक में रखकर ही संग्रह करना चाहिए। छोटे वस्त्रों को अगर बड़े वस्त्रों के साथ मिलकर रख दिया जाता है, मिलाकर रख दिया जाता है, तो वो खोजने में, ढूँढने में बहुत परेशानी होती है। तो अगर छोटे वस्त्र हैं तो उसे उसे एक पैकेट में करके अलग से रख दिया जाए, ताकि आवश्यकता अनुसार आसानी से याद आ सके कि वो कहाँ रखा हुआ है। फिर है वस्त्रों की धुलाई। वस्त्रों को धोने की उचित विधि तथा उचित शोधक पदार्थों का प्रयोग करना चाहिए, अन्यथा वस्त्रों की चमक नष्ट हो जाती है तथा कोमल तंतु रूखे तरह तथा कड़े हो जाते हैं। अगर वस्त्रों से संबंधित अच्छे डिटर्जेंट या सर्फ का इस्तेमाल नहीं किया जाता है तो वस्त्रों में कड़ापन आ जाता है, वो खराब हो जाते हैं। वस्त्रों को धोने की सही विधि का भी प्रयोग करना चाहिए। जैसे अब सिल्क के कपड़े हैं, उसे साधारण से साबुन सर्फ में धोने से क्या होता है, एक तो ऐसे खराब हो जाएगा, ब्रश मार देने से वो बहुत जल्दी फट जाएगा, बहुत जल्दी फट जाएगा। तो सिल्क के कपड़े ऐसे भी ड्राई वाश के कपड़े होते हैं। तो प्रत्येक तंतु को धोने के लिए अलग अलग विधि अपनाई जाती है, इसलिए अलग अलग क्वालिटी के कपड़े, कपड़ों को अलग अलग तरीके से धोने की विधि भी बताई जाती है। आइए हम लोग देखते हैं धुलाई के प्रमुख तत्व, है ना? इसी में आगे बढ़ते हुए देखते हैं धुलाई के प्रमुख तत्व। तो कपड़ों की धुलाई के लिए विभिन्न तत्वों का प्रमुख रूप से इस्तेमाल होता है। ये तत्व निम्नलिखित हैं। सबसे पहले कपड़े की धुलाई में किन किन चीज़ों का उपयोग किया जाता है? जैसे पहला है जल, है ना? तो जल धुलाई प्रक्रिया के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जल धोने तथा खंगालने में निन्यानवे प्रतिशत तक प्रयुक्त होता है। यह मिट्टी तथा दाग घोलने में सहायता करता है, वह उन्हें कपड़े से दूर ले जाता है। धुलाई पर किए गए अनुसंधान निर्देशित करते हैं कि जल की गुणवत्ता धुलाई तथा सफ़ाई को प्रभावित करती है। बहुत सी धुलाई की समस्याएँ खनिज पदार्थों, कार्बनिक तत्वों तथा जल आपूर्ति में अन्य अशुद्धियों से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित होती है। तो हमारे जो धुलाई के प्रमुख तत्व हैं वो सबसे पहला तत्व है जल। दूसरा, दूसरी विधि में हम लोग देखते हैं धुलाई पर जल की क्रिया, है ना? क्या है? धुलाई पर जल की क्रिया। धुलाई पर जल क्रिया। जल स्वयं वस्त्रों से ये, जल स्वयं वस्त्रों से खाद्य पदार्थ हटाने में असमर्थ होता है। जब वस्त्र की बाहरी सतह साबुन के संपर्क में आती है तो इसकी जल विकर्षण गुणवत्ता रुक जाती है। क्या है? सिर्फ़ पानी से कोई भी दाग नहीं छूटेगा, है ना? छुड़ाने के लिए फिर साबुन की आवश्यकता है या कपड़े को साफ़ करने के लिए साबुन सर्फ की ज़रूरत पड़ती है। तो इससे क्या होता है कि इसकी जल विकर्षण गुणवत्ता जो है वो रुक जाती है। साबुन तथा जल साथ साथ वस्त्र के धागों में प्रवेश करते हैं तथा इसा, तथा इसे साफ़ करने में सफल होते हैं। मतलब जल और साबुन दोनों मिलाकर जब कपड़े पे प्रयोग किया जाता है तो कपड़े की गंदगी हटती है और कपड़े को साफ़ करने में ये दोनों ही चीज़ सफल हो जाते हैं। ये अनुजल में विलयन में अपना मार्ग खोजते हैं, वस्त्र पर बची हुई धूल भी कपड़ों से अलग करते हैं। जल के घोल से रचनात्मक गति द्वारा भी धूल को हटाया जा सकता है। जल जब साबुन पर क्रिया करता है तो साबुन का क्षार सभी दिशाओं में फैल जाता है। यह वस्त्र में उपस्थित ग्रीस, तेल, पानी के यह वस्त्र में उपस्थित ग्रीस, तेल, पानी के मिश्रण के रूप में परिणत होता है, बदल जाता है पानी के रूप में। फिर है जल कठोरता। जल जल की कठोरता है तो जल को कठोर होने के रूप में वर्णित किया जाता है यदि वह साबुन के साथ पहले एक अघुलनशील गंदे झाग का रूप बनता है। कब कठोर हो जाता है? जब वह पानी के रूप में आ, साबुन के साथ एक अघुलनशील गंदे जल का रूप बनता है। जल की कठोरता जो है वो दो प्रकार की होती है। कैल्शियम तथा मैग्नीशियम प्राथमिक खनिज तत्व हैं जो जल कठोरता इन खनिजों के लिए उत्तरदायी तथा जल को अधिक कठोर बना देते हैं।
इसके बाद हम लोग देखते हैं जल की कठोरता के प्रकार। जल की कठोरता को जल की कठोरता दो प्रकार की होती है। एक तो अस्थायी कठोरता है और दूसरा अस्थायी कठोरता। तो एक एक करके इनके बारे में भी हम लोग जानेंगे कि अस्थायी कठोरता क्या है। अस्थायी कठोरता कैल्शियम तथा मैग्नीशियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के कारण होती है। ये ये कार्बोनेट तत्व अणुतत्वों वाले चट्टानों से गुजरने वाली वर्षा जल के रूप में बने होते हैं। फिर है अस्थायी कठोरता। अस्थायी कठोरता कैल्शियम तथा मैग्नीशियम सल्फेट के कारण होती है। यह चट्टानों पर से गुजरने वाले सल्फेट तत्वों के जल के रूप में होते हैं। कठोर जल झाग उत्पन्न नहीं करता जब तक कि कैल्शियम तथा मैग्नीशियम अणु साबुन द्वारा सतह से बाहर निकल नहीं चुके होते हैं। यह कार्बनिक वास्तव में साबुन को व्यर्थ करते हैं। कठोर जल वस्त्र को इतने प्रभावी रूप से साफ नहीं कर, करता जितना कि नरम जल करता है। नरम जल जो है वो बहुत आसानी से वस्त्रों की सफाई में सहयोगी होता है, आसानी से साफ सफाई करता है, लेकिन कठोर जल जो है वो थोड़ा मुश्किल करता है नरम जल की अपेक्षा। कठोर जल की कठोरता को नियंत्रित करना, कैसे हम जल की कठोरता को नियंत्रित कर सकते हैं? तो देखिए, धुलाई करते समय जल को, जल की कठोरता को नियंत्रित करने में तीन उपाय सहायता करते हैं। जब कपड़े की धुलाई होती है तो जल की जो कठोरता है उसको कैसे नियंत्रित किया जा सकता है, उसके लिए पहला है कपड़ों के अनुसार उचित डिटर्जेंट तथा आवश्यकता अनुसार गर्म जल पर्याप्त मात्रा में प्रयोग करें। जिस तरह की कपड़े की क्वालिटी है उस हिसाब से हम कपड़े को जल में डालेंगे। जैसे कॉटन का कपड़ा है, बहुत ज़्यादा गंदा होता है तो उसको थोड़ा सा गर्म पानी और अच्छे क्वालिटी के सर्फ या डिटर्जेंट में डालेंगे। जल को नरम बनाने वाले पैकेट का भी प्रयोग किया जाता है। आजकल बाज़ार में सारे चीज़ उपलब्ध हैं। फिर है नर, जल को नरम बनाने वाले सभी तत्वों को डालें। कठोर जल से धुलाई के, कठोर जल से धुलाई के लक्षण आइए देखते हैं। वस्त्र का रंग उड़ना या भद्दापन, पीलापन आना। कठोर जल से क्या होता है, वस्त्रों के जो रंग हैं वो निकल जाते हैं, बहुत हार्ड जल है तो उसकी वजह से, और कपड़े क्या होते हैं, पीले, पीलेपन लिए हुए हो जाते हैं, पीला दिखने लगता है। सामान्य मिट्टी लगना, कपड़े का कड़ा तथा खुरदरा होना, रंगीन कपड़ों पर सफ़ेद या काली धारियाँ पड़ जाना। फिर है कठोर जल से धुलाई करने पर निम्न समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। तो क्या है, जैसे समस्या में गेरुआ अथवा लाल जल से धुलाई करना, इसके लक्षण कभी-कभी क्या होता है, जल का जो रंग है वो बदल जाता है, थोड़ा लाल लिए हुए मिट्टी का कलर आ जाता है उसमें।
तो पीले, लाल या भूरे दाग या धब्बे पड़ जाना, इसमें क्या होता है, कपड़े पर जो है वो लाल लाल धब्बे दिखने लगते हैं, बिल्कुल साफ नहीं दिखता है कपड़ा। वस्त्र का पीला पड़ना विशेष रूप से जब क्लोरीन विरंजक प्रयोग किया जाता है। फिर गेरुआ अथवा लाल जल लोहे के कारण होता है। लोहा जल जल में घुला हो सकता है अथवा हो हो सकता है, फिर टुकड़ों में हो सकता है। लोहे के जीवाणु समस्या का कारण हो सकते हैं। तो क्या होता है, लोहे की वजह से जो है कपड़े में लाल दाग लग जाता है, या जैसे कपड़े को धोकर अगर घर में चापानल है उस पर लोग रख देते हैं तो उसमें भी कपड़े में उसका दाग लग जाता है। लोहे लोहा जल आपूर्ति के द्वारा आ सकता है अथवा जल हीटर से या कुएँ में पड़े धातु अंशों से जिसमें जंग लगी हो, जंग लगे कप लोहे में लोहे से कपड़ों में ज़्यादा दाग लगने की संभावना बन जाती है। फिर समस्या गंदे जल से धुलाई करना, तो इसमें धुलाई के लक्षण, पहले तो था कठोर जल से धुलाई के लक्षण, अब है गंदे जल से धुलाई करना और धुलाई के क्या लक्षण होते हैं। गंदे जल से धोने पे क्या दिखेगा, पीलापन तथा बद बदरंगापन। गंदे जल से कपड़े धोने से क्या होता है, वो पीला दिखेगा ही, बिल्कुल साफ नहीं दिखेगा, रंग भी उसका अजीब थोड़ा धुंधला या गंदा टाइप का <clears throat> दिखता है। गंदे जल में तलहट, मिट्टी अथवा कार्बनिक तत्वों के बहुत शुद्ध भाग होते हैं। सामान्यतः इस समस्या की रोकथाम जल उपाय प्लांट द्वारा की जाती है। यह छोट यह छोटी व्यक्तिगत जल आपूर्तियों के लिए समस्या हो सकती है, जहाँ कम मात्रा में जल पहुँचता हो उसके लिए यह दिक्कत हो जाता है इस, इसकी वजह से। फिर यह समस्या हम लोग देखते हैं अम्लीय जल में, अम्लीय जल से धुलाई करना, एसिड युक्त एसिड युक्त जल से तो धुलाई के लक्षण लाल लाल भूरे हरे अथवा नीले धब्बे पड़ जाना। ज़्यादा एसिड कपड़े पर इस्तेमाल करने से कपड़े में धब्बे पड़ जाते हैं। अम्लीय जल स्थितियों की विभिन्नताओं अधिकांशतः जल में घुली हुई कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होता है। कपड़े पर धब्बे पाइपों पर जल की रासायनिक क्रिया के कारण होते हैं। पाइप में प्रयुक्त धातु के प्रकार धब्बों के रंग निश्चित करते हैं। जिस तरह से के पाइप में धातु प्रयोग किए गए होंगे उसी तरह से धब्बे जो कपड़े में लग जाते हैं वो निश्चित किए जाते हैं। जल तथा तापमान, इसमें हम लोग देखते हैं ठंडा जल उत्तम किस्म के कपड़े नाजुक रंगों तथा पदार्थों के लिए प्रयोग किया जाता है जो सोख हो सके। ठंडा जल सिलवटों को कम सिलवटों को कम करता है तथा रंगों को फीका पड़ने से ये रोकता है।
गुनगुना जल हल्के मिट्टी वाले वस्त्रों के लिए प्रयोग किया जाता है। क्या है? ठंडा जल जो है वो अच्छे क्वालिटी के कपड़े के लिए प्रयोग किया जाता है। बहुत नाजुक कपड़े के लिए बहुत नाजुक रंग होता है। तो रंगों को बचाने के लिए भी ठंडे जल का प्रयोग किया जाता है। तो और ठंडा जल मिलावट, मिलावटों को भी कम करता है तथा रंगों को फीका करने से ये रोकता है। और गुनगुना जल हल्के मिट्टी वाले वस्त्रों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। अगर थोड़ा बहुत दाग धब्बा है तो थोड़े से गर्म पानी में धोने से क्या होता है, कपड़े बिल्कुल साफ हो जाते हैं, कपड़े में चमक आ जाती है। टिकाऊ, सफ़ेद, बुरी तरह मिट्टी लगे, अस्थाई दबे हुए तथा पक्के रंग वाले कपड़ों के लिए गर्म पानी का प्रयोग किया जाता है। जो कपड़े कॉटन के हैं, सूती कपड़े हैं या फिर सफ़ेद कपड़े, तो इन सबों का प्रयोग जो है थोड़े से गुनगुने पानी के में कपड़े को थोड़ी देर छोड़कर सर्फ में डालकर, पानी में सर्फ डालकर थोड़ी देर कपड़े को छोड़ देना चाहिए गुनगुने पानी में। फिर उसको धोने के बाद क्या होता है, कपड़े बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं, कपड़े में चमक भी आ जाती है। तो ऐसे और सभी तरह के कपड़ों के लिए गर्म पानी का प्रयोग नहीं करना चाहिए। धुलाई सोडा, बोरेक्स तथा अमोनिया के प्रयोग रहित जल जल को नरम बनाने के उपाय, बनाने के बहुत से उपाय भी हैं। तो आज हम लोगों ने कप ये वस्त्रों की देखभाल के सामान्य नियम के बारे में जाना और धुलाई के प्रमुख तत्व कौन-कौन से हैं, इन सब बातों पर विशेष चर्चा की। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और नया देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद आप सबों को। Thank you.